अगर आप इन्वेंट्री मेंटेन कर रहे हैं तो जो चीज़ें जिसकी आप इन्वेंट्री मेंटेन करते हो उसको कौन से यूनिट में आप दिखा रहे हैं। मतलब कहीं इन्वेंट्री होती है जो आ, मीटर्स में होती है, कहीं किलोग्राम्स में होती है, कोई नंबर्स में होती है। तो इन सबको unit of measure कहते हैं कि इन्वेंट्री को आप किस यूनिट में बता रहे हैं, तो वो यूनिट को आप कैसे बनाए, तो उसके बारे में हम इस वीडियो Tutorial में जानेंगे। तो सबसे पहले इन्वेंट्री मेंटेन करने के लिए हमें unit of measures बनाना होगा। Unit of measures बनाने के लिए आप गेटवे ऑफ Tally से इन्वेंट्री इन्फो में जाइए और unit of measure के अंदर जाइए और क्रिएट कीजिए। Unit of measure दो प्रकार के होते हैं, एक सिंपल और एक कंपाउंड। सिंपल के अंदर जैसे कि नंबर्स को दिखाना चाहते हैं आप, तो नंबर्स के अंदर सिर्फ आप नंबर ही दिखा सकते हैं, उसमें कोई डेसिमल पॉइंट नहीं होता। तो सिंपल बनाते हैं हम पहले। या आपको सिंबल, मतलब आप unit of measure का कोई सिंबल हो तो यहाँ रखना चाहते हैं। मैं न N O S means numbers रखना चाहता हूँ, नंबर्स, और इसका यहाँ फॉर्मल नेम भी आपको लिखना पड़ेगा। अगर आपके यूनिट यूनिट में कोई डेसिमल प्लेसेस है तो आप यहाँ से दे सकते हैं। नंबर्स में कोई डेसिमल प्लेसेस नहीं आता तो मैं यहाँ ज़ीरो ही रख रहा हूँ और यस कर दीजिए। और उसके बाद हम कंपाउंड बनाएंगे, पहले सिंपल बनाएंगे और बाद में उसका कंपाउंड करेंगे। तो किलोग्राम्स के अंदर किलो होता है और ग्राम्स होता है। 1000 grams is equal to 1 kilo होता है। तो इस यूनिट को हम कंपाउंड यूनिट की मदद से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो से, तो सबसे पहले मैं सिंपल बनाऊंगा कम किलोग्राम और ग्राम्स का। तो यहाँ मैं केजी सिंबल रख रहा हूँ, किलो, और डेसिमल प्लेसेस में इसमें 2 रखूँगा और यस कर दूंगा। और ग्राम्स में जीएमएस ग्राम्स और डेसिमल प्लेसेस 0 और यस। अब मैं किलो और ग्राम्स का कंपाउंड बनाऊंगा। तो सबसे पहले मुझे कंपाउंड सिलेक्ट करना पड़ेगा, उसके बाद में किलो सिलेक्ट कीजिए, केजी ऑफ 1000 ग्राम्स और एक्सेप्ट कर दीजिए। तो हमारा कंपाउंड यूनिट भी बन गया। तो इस तरह से आप सिंपल यूनिट बना सकते हैं और कंपाउंड यूनिट भी बना सकते हैं। आप अपनी इन्वेंट्री में जो जो यूनिट है, मतलब मीटर्स है, फ्यूल को लीटर्स में मापा जाता है, तो उस तरह से आप अपने यूनिट्स बना दीजिए। बाद में जब आप इन्वेंट्री की डिटेल्स एंटर करेंगे तो इस यूनिट्स की ज़रूरत पड़ेगी। तो इस तरह आप टैली के अंदर यूनिट ऑफ मेजर्स, जैसे कि आप इन्वेंट्री मेंटेन करना चाहते हैं तो अगर आपकी कंपनी मैन्युफैक्चरिंग और ट्रेडिंग करती है तो उसके अंदर अलग-अलग तरह की आइटम्स होगी, जैसे कि रॉ मटेरियल्स होगा, फिनिश गुड्स होगा। रॉ मटेरियल्स के अंदर अलग-अलग प्रकार की आइटम्स होगी और फिनिश गुड्स के अंदर भी अलग-अलग प्रकार की आइटम बनाई जाएगी। और ये आइटम्स अलग-अलग जगह पे लोकेट है, मतलब कि अलग-अलग गोडाउन्स के अंदर ये आइटम पड़ी हुई है। तो इस सब का स्टॉक मेंटेन करने के लिए हम इन्वेंट्री का यूज़ करेंगे। तो इन्वेंट्री के अंदर पहले आपको इन्वेंट्री ग्रुप्स बनाना होगा और बाद में उस ग्रुप के नीचे आपको आइटम ऐड करनी होगी। जैसे हमने लेजर और ग्रुप्स बनाया था अकाउंट इन्फो के अंदर, वैसे ही हम इन्वेंट्री इन्फो के अंदर पहले ग्रुप बनाना सीखेंगे। तो ग्रुप बनाने के लिए सर्वप्रथम आप इन्वेंट्री इन्फो में जाइए और बाद में इन्वेंट्री इन्फो के अंदर जाके स्टॉक ग्रुप्स पसंद करें। स्टॉक ग्रुप में से आप क्रिएट ग्रुप करें। अब ग्रुप को क्रिएट करने के दो तरीके हैं, एक एडवांस और एक सिंपल मोड। अगर आप एडवांस मोड के अंदर जाना चाहते हैं तो आप F12 दबाएं और आपकी कॉन्फ़िगरेशन सेट करें। तो करंटली मैं कोई एडवांस मोड में नहीं बनाना चाहता, एस्केप की दबाएं। अब इसके अंदर आपका ग्रुप का नाम लिखे। सपोज कि मेरा ग्रुप है रॉ मटेरियल, और अगर आप इसको कोई प्राइमरी कैटेगरी या फिर दूसरी कोई कैटेगरी के अंडर में डालना चाहते हैं तो आप दे सकते हैं। करंटली मैं प्राइमरी कैटेगरी रख रहा हूँ। Can quantities of items be added, अगर आप आइटम्स की क्वांटिटी को ऐड करना चाहते हैं तो यह यस रखिए। जनरली यह नो ही रखा जाता है तो मैं नो ही रख रहा हूँ और एक्सेप्ट कर दीजिए। वैसे ही आप दूसरे ग्रुप्स भी ऐड कर सकते हैं, फिनिश्ड गुड्स, और मैं यस रख रहा हूँ। तो ये बन गए हमारे ग्रुप्स। अब आप मल्टीपल ग्रुप्स क्रिएट करना चाहते हो तो आप यहाँ से कर सकते हैं, क्रिएट मल्टीपल स्टॉक ग्रुप्स। तो अगर हम फिनिश गुड्स और रॉ मटेरियल के अंडर में कोई अदर ग्रुप्स बनाना चाहते हैं तो हम यहाँ से कर सकते हैं। अंडर ग्रुप के अंडर में हमें जो ग्रुप के अंडर में ग्रुप्स बनाने हैं वो सिलेक्ट करना पड़ेगा। बाद में यहाँ उसका स्टॉक ग्रुप का नाम देना पड़ेगा। सपोज कि मैं रो दे रहा हूँ और अंडर विच कैटेगरी और आइटम्स आर एडेबल वो भी यहाँ आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा। करंटली मैं कोई मल्टीपल ग्रुप बनाना नहीं चाहता तो मैं एस्केप कर रहा हूँ। तो इस तरह से टैली में इन्वेंट्री इन्फो में जाके आप अपने आइटम्स के और इन्वेंट्री के विविध प्रकार के ग्रुप्स बना सकते हैं।
प्रत्येक
स्टॉक ग्रुप के अंडर में कई सारी आइटम्स होती है, जैसे कि रॉ मटेरियल के अंदर विविध प्रकार के अलग-अलग आइटम्स होती है, जैसे कि रॉ मटेरियल वन, रॉ मटेरियल टू। हम यहाँ नाम नहीं दे बता रहे हैं कि रॉ मटेरियल वन मीन्स कोई भी रॉ मटेरियल हो सकता है, जैसे कि कच्चा चूना और दूसरी कोई आइटम। तो वह स्टॉक हम मेंटेन करना चाहते हैं तो हमें उसको इन्वेंट्री आइटम स्टॉक के अंडर में जाके मेंटेन करना होगा। तो इन्वेंट्री स्टॉक आइटम बनाने के लिए सर्वप्रथम गेटवे ऑफ टैली में जाइए और उसके बाद इन्वेंट्री इन्फो में जाइए। इन्वेंट्री इन्फो में जाके स्टॉक आइटम्स के अंदर में जाइए और क्रिएट स्टॉक आइटम पसंद करें। अब आपको यहाँ पे स्टॉक आइटम का नाम लिखना होगा, तो मैं रॉ मटेरियल वन लिख रहा हूँ और वो रॉ मटेरियल किस कैटेगरी के अंडर में है, मेरा raw material raw material group की कैटेगरी के अंडर में है, तो मैं वो चयन कर रहा हूँ। अब आपका रॉ मटेरियल कौन से यूनिट में है, मतलब रॉ मटेरियल किलोग्राम्स में होता है, नंबर्स में होता है, तो आपको अपना यूनिट भी पसंद करना होगा। तो मैं नंबर्स पसंद कर रहा हूँ। टैरिफ क्लासिफिकेशन का उपयोग जब आप सेल्स टैक्स और ड्यूटी का उपयोग कर रहे हैं तो तब करना होगा, तो आप अभी मैं नॉट एप्लीकेबल ही रख रहा हूँ। और अगर आप कोई रेट ऑफ ड्यूटी रखना चाहते हैं तो वो भी दे दीजिए। यहाँ पे आपको क्वांटिटी, मतलब अभी कितनी क्वांटिटी आपके स्टॉक में अवेलेबल है, तो आप अपना ओपनिंग बैलेंस भी रख सकते हैं। तो करंटली मेरी 5000 क्वांटिटी है और यह क्वांटिटी आपको कौन से गोडाउन में रखनी है, तो एक नई विंडो खुल जाएगी जिसके अंदर आपको गोडाउन सिलेक्ट करना होगा। तो right hand side list of godowns आ गए हैं। मेरी क्वांटिटी मणिनगर गोडाउन के अंदर है तो मैं मणिनगर गोडाउन सिलेक्ट कर रहा हूँ। कितनी क्वांटिटीज़ है तो 5000 नंबर्स है। उसका रेट क्या है तो एक क्वांटिटी का रेट 500 रुपीज़ है।
और पर नंबर्स, तो उसका टोटल अमाउंट आ जाएगा और उसका टोटल इंफॉर्मेशन बन के आ जाएगा। अंत में एक्सेप्ट पर क्लिक कीजिए। तो ये बन गया हमारा स्टॉक आइटम। आप अपने स्टॉक को पर्टिकुलर लोकेशन पे रख सकते हैं। तो इस तरह से आप अपनी स्टॉक आइटम बना सकते हैं, उसको यूनिट दे सकते हैं और उसका ओपनिंग बैलेंस भी सेट कर सकते हैं। अकाउंटिंग वाउचर का उपयोग जब हमें कोई कैपिटल या स्टॉक की एंट्री लगानी हो तब होता है। जैसे कि आपकी company में कोई इनडायरेक्ट इनकम से कोई कैपिटल आ रहा है, मतलब कि कोई चेक सपोज आ रहा है, तो उसकी एंट्री आप वाउचर की मदद से कर सकते हैं। वो चेक कौन सी बैंक में जा रहा है, कौन सी बैंक से आया हुआ है, वो सभी एंट्री आप accounting vouchers की मदद से कर सकते हैं। और accounting वाउचर का उपयोग सेल्स और परचेज की एंट्री लगाने के लिए भी होता है। तो चलिए accounting vouchers के बारे में जानकारी प्राप्त करते हैं। गेटवे ऑफ टैली से ट्रांजैक्शन में से accounting vouchers के अंदर जाए। अंदर जाते ही एक विंडो खुलेगी जिसके अंदर राइट हैंड साइड में अलग-अलग प्रकार के वाउचर्स दिए गए होंगे। उसमें से F4 दबाते कॉन्ट्रा वाउचर आप पसंद कर सकते हैं, F5 से payment, receipt, journal, sales, credit note और परचेज। आप अपनी ज़रूरियात के मुताबिक हर एक वाउचर में एंट्री कर सकते हैं। करंटली हम रिसिप्ट वाउचर का उपयोग देखेंगे। अब ऐसा है कि मेरी company में एक कैश आया हुआ है, तो उसकी एंट्री हम कैसे कर सकते हैं वो देखेंगे। सबसे पहले आपको अकाउंट सिलेक्ट करना पड़ेगा। अगर मेरा अकाउंट आईसीआईसीआई बैंक में है और उसके अंदर मैं कैश कैश से डालना चाहता हूँ तो मैं ये सिलेक्ट करूँगा। मैं आईसीआईसीआई बैंक सिलेक्ट कर रहा हूँ। अब आप आपका लेजर पसंद करें, तो मेरा लेजर है कैपिटल अकाउंट और लेजर का करंट बैलेंस भी आप देख सकते हैं। करंट कैपिटल अकाउंट का बैलेंस है फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ और वो डेबिट है। अब आप कितना कैश डालना चाहते हैं, तो मैं पाँच हज़ार रुपये डालना चाहता हूँ। बाद में आप यहाँ भी कैश बदल सकते हैं। अब आपको कैपिटल अकाउंट में किस तरह से कैश आ रहा है, चेक डीडी से आ रहा है, इलेक्ट्रॉनिक चेक है, इलेक्ट्रिक डीडी है, तो उसको आप यहाँ से बदल सकते हैं। करंटली मेरा चेक ही है तो मैं चेक पसंद कर रहा हूँ। चेक का अमाउंट डालना पड़ेगा। इंस्ट्रूमेंट नंबर में आपको अपना चेक नंबर डालना पड़ेगा। जनरली चेक नंबर सिक्स डिजिट का होता है। या इंस्ट्रूमेंट डेट मतलब कि चेक की डेट डालें और बैंक का नाम लिखे। तो मैं चेक की बैंक का नाम लिख रहा हूँ, ब्रांच है नेहरू नगर, और यस दे दीजिए। अगर आप कोई नरेशन लिखना चाहते हैं तो यहाँ नरेशन भी लिखे और अंत में एक्सेप्ट जो वार्निंग मैसेज आएगा उस पर यस कर दीजिए। तो यह हो गई आपकी रिसिप्ट एंट्री। तो इस तरह से आप अलग-अलग प्रकार की एंट्री लगा सकते हैं, जैसे कि सेल्स की एंट्री लगा सकते हैं, परचेज की एंट्री लगा सकते हैं। अगर आपको कैश विड्रॉ करना है तो आप कॉन्ट्रास्ट का यूज़ कर सकते हैं। अब तक हमने कई सारी चीज़ें सीखी है, जैसे कि लेजर बनाना, ग्रुप बनाना, आइटम ग्रुप बनाना, आइटम स्टॉक ग्रुप बनाना और इन्वेंट्री में स्टॉक ग्रुप बनाना, और हमने वाउचर कैसे बनाए जाए वो भी सीखा। अब अगर आप इस सभी चीज़ों का कितनी इनकम हुई और कितनी आउटगोइंग हुई उसके Reports देखना चाहते हैं, अब आप अपना बैलेंस देखना चाहते हैं, कितना बैलेंस गया, कितना बैलेंस आया, कितना स्टॉक बाहर गया, अब मेरा कैश इन हैंड क्या है, वो सब आप Reports की मदद से देख सकते हैं। तो Reports देखने के लिए सर्वप्रथम गेटवे ऑफ टैली में जाइए। गेटवे ऑफ टैली में जाते ही लास्ट में एक रिपोर्ट ऑप्शन होगा जिसके अंदर balance sheet, profit and loss account, stock summary, ratio analysis और डिस्प्ले ऑप्शन होगा। उसमें पहले बैलेंस शीट देखते हैं। बैलेंस शीट के अंदर आप देख सकते हैं लायबिलिटीज़ होगी जिसके अंदर मेरी कंपनी का नाम है और यहाँ एसेट्स दिखाए गए हुए हैं। मतलब कि मेरा कैपिटल अकाउंट में अभी 45,000 है और करंट एसेट्स 39 लाख 5,000 है। अगर मैं opening balance profit and loss पर क्लिक करूँगा तो मेरा ओपनिंग स्टॉक क्या था वो बताएगा। तो मेरा ओपनिंग स्टॉक 40 लाख था और इनडायरेक्ट एक्सपेंस अभी मेरा कुछ हुआ ही नहीं है तो वो नहीं बता रहा। नेट प्रॉफिट क्या है वो भी अभी नहीं बताएगा।
अब अगर मैं करंट एसेट्स देखना चाहता हूँ तो करंट एसेट्स पर जाए तो मेरा करंट एसेट्स है बैंक अकाउंट में फिफ्टी थाउजेंड डेबिट है और क्रेडिट वन लाख फिफ्टी थाउजेंड है। क्लोजिंग स्टॉक है फोर्टी लाख। फिनिश गुड्स का मेरा टोटल क्लोजिंग है फिफ्टीन लाख रुपीस और रॉ मटेरियल का ट्वेंटी फाइव लाख रुपीस है। अगर मैं रॉ मटेरियल पर क्लिक करता हूँ तो उसकी जानकारी भी मैं देख सकता हूँ। मेरा फाइव थाउजेंड क्वान्टिटीज़ है जो फाइव हंड्रेड रुपीज़ पर क्वांटिटी है और उसकी टोटल अमाउंट है twenty four twenty five lakh rupees. उस पर क्लिक करते मैं अलग अलग मंथ्स की जानकारी प्राप्त कर सकता हूँ। करंटली हमने अप्रैल के अंदर एंट्री लगाई थी फाइव थाउजेंड नंबर्स की, तो अप्रैल का बता रहा है। जैसे आप अपने मंथ्स के मुताबिक एंट्री करते हैं तो यहाँ एंट्री दिखती है और और ग्रैंड टोटल भी आ जाता है। तो मैं ये वाउचर भी देख रहा हूँ, स्टॉक वाउचर जो ऑटोमेटिक एंट्री की गई हुई है। तो ओपनिंग बैलेंस में आप फाइव थाउजेंड नंबर्स और टोटल वैल्यू ट्वेंटी फाइव लाख देख सकते हैं और उसका ग्रांड टोटल भी देख सकते हैं। अगर इस वाउचर की आप प्रिंट लेना चाहते हैं तो आप प्रिंट बटन पर क्लिक क्लिक कर सकते हैं। एक्सपोर्ट करना चाहते हैं तो एक्सपोर्ट का यूज़ कर सकते हैं। अगर आप किसी को मेल करना चाहते हैं तो मेल ऑप्शन भी यहाँ दिया गया हुआ है। तो इस तरह के अलग अलग Reports है। बाहर जाने के लिए एस्केप की का प्रयोग करें और अगर आप दूसरे कहीं Reports देखना चाहते हैं तो इस ऑप्शंस का यूज़ करें। डिस्प्ले, ट्रायल बैलेंस और कई सारे Reports इसमें दिए गए हुए हैं।